Class six exercise thirteen point two question number ten. The sport teacher of a school decide that the base of a swimming pool of measure कितना मेजर है, बेस है उसका 25 मीटर बाय 15 मीटर के हिसाब से है। Should be covered by rectangle, किससे कवर है वो, एक रेक्टेंगल टाइल है of measure 25 centimetre by 15 centimetre उसकी है। उसके बाद find the number of tiles required. अब ये दिया हुआ है ना जो बाय करके 25 मीटर और बाय 15 मीटर, ये आपने लेंथ है एज लेंथ और ब्रेड्थ के हिसाब से लेके चलना है। सबसे पहले area of base of swimming pool का निकालना है हमने। इसका दिया जो सबसे पहले दी हुई है आपने वैल्यू 25 इंटू फिफ्टीन मीटर, ये कर देंगे, मीटर स्क्वायर तो आएगा ही क्योंकि metre into metre metre square होता है। 25 into fifteen three seventy five metre square, ये तो आ गया area of base of swimming pool का। अब हम एरिया ऑफ वन टाइल का निकालेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो दिया हुआ 25, इसमें भी डिमेंशन दी हुई है टाइल वाले में, 25 सेंटीमीटर इंटू 15 सेंटीमीटर कर देंगे। इन दोनों को करके अब देखो ऊपर वाला हमें मीटर में निकाला, नीचे वाला हमें सेंटीमीटर में दिया। सबसे पहले इसको सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो क्या आ जाएगा zero point twenty five metre, next का आ जाएगा 0.15 मीटर, उसके बाद आएगा इन दोनों को मल्टीप्लाई करके zero point zero three seven five metre square. अब नंबर ऑफ टाइल रिक्वायर्ड कैसे निकलेगा, एरिया ऑफ बेस जो अभी निकाला हमने और divided by area of one tile. अब एरिया ऑफ वन टाइल का ये हमें क्या कर दिया 375, कैसे आ गया पॉइंट, कैसे हट गया ऊपर देखो, अभी पॉइंट के बाद इधर कितने डिजिट थे 0375, मतलब चार डिजिट थे, इसीलिए इसको 10,000 से डिवाइड ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब थ्री सेवेंटी फाइव जो ऊपर वाला है उसको टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि इसका पॉइंट हटाना था हमें और कैलकुलेशन करनी थी। थ्री सेवेंटी फाइव ऊपर नीचे ये दोनों डिवाइड हो जाएंगे, क्या बच गया ten thousand. Question number eleven है, नंबर ऑफ टाइल रिक्वायर्ड कितनी होगी टेन थाउजेंड ऊपर वाले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, a room is eighteen metre long है, ट्वेल्व मीटर ब्रॉड है, find the cost of carpeting the room at the rate of nine point fifty, मतलब nine rupees fifty per square metre के हिसाब से। अब पर स्क्वायर मीटर है, मैंने पहले बताया आपको स्क्वायर मीटर है तो मतलब एरिया का फार्मूला लगेगा। लेंथ बैक आपको दी हुई है एटीन और ट्वेल्व, एरिया का फार्मूला लगा दो, एरिया फ्लोर ऑफ रूम कितना आ जाएगा एटीन मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व। उसके बाद है एटीन को जब हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन। अब एरिया है तो ये किस में आएगा मीटर स्क्वायर में। अब cost of carpeting of two hundred sixteen metre square, cost of carpeting two hundred sixteen metre square की कितनी आएगी, टू हंड्रेड सिक्सटीन को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, कॉस्ट कितनी दी है नाइन पॉइंट फिफ्टी से, तो यही किया हुआ है, आ जाएगा टू थाउजेंड फिफ्टी टू, ये इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, a sheet road A sorry a street road thirty metre long and twelve metre क्या है, वाइड है, लेंथ ब्रेड्थ दी हुई है, is to be paved with cemented brick having length and breadth as 15 centimetre and 10 centimetre, cement की ब्रिक से बनाया हुआ है respectively. Find the number of the brick required to pave the street road. अब बताना है सबसे पहले, सबसे पहले हमारे पास स्ट्रीट रोड का दिया हुआ है, हम उसकी लेंथ ब्रेड्थ और एरिया लेके एरिया निकाल लेते हैं। सबसे पहले मैंने स्ट्रीट रोड का लिया हुआ है, लेंथ थर्टी मीटर है, ब्रेड्थ ट्वेल्व मीटर है। एरिया स्ट्रीट रोड का आ जाएगा लेंथ इंटू ब्रेड्थ, मतलब thirty into twelve three sixty metre square. उसके बाद आ जाएगा ब्रिक का, लेंथ और ब्रेड्थ दोनों दी हुई है हमें फिफ्टीन और टेन। अब area of brick length into breadth fifteen into ten कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा। अब सॉरी एक चीज़ और, अब देखो ऊपर मीटर में चल रहा था ऊपर वाले स्ट्रीट रोड वाले में, और नीचे आ गया सेंटीमीटर में। अब हम इसको सबसे पहले मीटर में चेंज करेंगे। अब फिफ्टीन सेंटीमीटर में मीटर में करना है तो जीरो पॉइंट फिफ्टीन आ जाएगा। अब टेन सेंटीमीटर हमें है तो मीटर में करना है जीरो पॉइंट टेन आ जाएगा मीटर में, और metre into metre metre square, zero point zero fifteen metre square इसका आंसर आ जाएगा। अब नंबर ऑफ ब्रिक रिक्वायर्ड हम कैसे निकालेंगे, जो हमने एरिया ऑफ रोड का निकाला है, स्ट्रीट रोड का निकाला है, उसको डिवाइड करेंगे एरिया ऑफ ब्रिक के साथ। अब देखो 360 मीटर स्क्वायर और मीटर स्क्वायर पहले ही उठ गए, ठीक है। अब देखो, अब जी मैंने जैसे पहले आपको बताया, मैंने zero point zero one fifteen था। अब इसका पॉइंट हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ा, ऊपर जितने भी पॉइंट के बाद कितने डिजिट थे, जीरो वन फाइव, मतलब थ्री डिजिट थे, तो इसको थाउजेंड के साथ ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अभी इसको सब सारा सॉल्व करके ये कितना आया, twenty four thousand bricks required उसको स्ट्रीट रोड को बनाने के लिए। नेक्स्ट बताऊंगी आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में।